हेलो गाइस, मेरा नाम है सौरभ, Ultimate Dot में आपका स्वागत है। आज हम लोग देखेंगे कैसे Windows 11 का कलर को कैसे रीसेट किया जाए। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, आपको जाना है विंडोज़ का बटन पे, देन जाना है सेटिंग्स पे। देन सेटिंग्स पे आने के बाद आप इजी देख पा रहे हो जो कि है ना डिस्प्ले का ऑप्शन, आपको सिंपली करना है इस पर क्लिक। क्लिक करने के बाद जो है एडवांस डिस्प्ले ऑप्शन, ठीक है, आपको सिंपली इसको करना है क्लिक। क्लिक करने के बाद आपका इधर पे display adapter properties for display one, आपका एक डिस्प्ले है तो आपको डिस्प्ले वन दिखेगा, आपका दो डिस्प्ले है तो आपको दो दिखेगा। तो मेरा जैसे एक ही है तो मैं इसको क्लिक करूंगा। क्लिक करने के बाद आप इसे देख पा रहे हो इधर पे एक ऑप्शन आ गया एडेप्टर मॉनिटर कलर मैनेजमेंट। आप इसलिए जाना है कलर मैनेजमेंट पे करना है क्लिक। क्लिक करने के बाद आप इसलिए इधर पे भी तीनों टैब आ गया, जैसे कि डिवाइस, ऑल प्रोफाइल्स, एडवांस। आपको सिंपली आना है चेंज सिस्टम डिफॉल्ट, ठीक है। जैसे कि मैं चाहता हूँ मेरा जो Windows10 का जो मॉनिटर का कलर होना चाहिए वो जो डिफॉल्ट कलर है उसको मैं लेना चाहता हूँ। तो मेरे को क्या करना है, फिर से एक बार करना है क्लिक, कहाँ पे, चेंज सिस्टम डिफॉल्ट पे। उसके बाद फिर से तीनों टैब ओपन हो जाएगा, जैसे कि device, all profiles and advance. तो इधर पे एडवांस पे आना है आपको, देन इसलिए आप देख पा रहे हो यूज विंडोज डिस्प्ले, ठीक है। आपको करना है इधर पे चेक बॉक्स पे क्लिक। क्लिक करने के बाद आपको करना है इसको क्लोज, देन इसको भी करना है क्लोज, देन ओके पे करना है क्लिक, देन इसको भी करना है क्लोज। क्लोज करने के बाद आपका जो कलर है, जो डिफॉल्ट का कलर रहता होना चाहिए उस हिसाब से ऑटोमेटिकली वो रीसेट ले लेगा और आपको जो कलर सैचुरेशन है या कलर का जो डेंसिटी है आपको जो विंडोज़ का होना चाहिए वही आपको दिखेगा। तो मेरा ये छोटा सा वीडियो से आपको हेल्प हुआ है या मदद हुआ है तो ज़रूर नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करना मत भूलिए, और आप मेरे चैनल पे नए हैं तो ज़रूर सब्सक्राइब करना मत भूलिए।